So today's video is all about the best gaming laptop under 50,000 rupees budget in India 2023. अब देखो यार, इस वीडियो में ना तीन लैपटॉप्स डेडिकेटेडली 50,000 रुपीस में मिल जाएंगे आपको। दो लैपटॉप्स का प्राइस दो तीन हजार रुपए ज्यादा मिलेगा, बट श्योर वहां पर आपको एक्स्ट्रा वैल्यू भी मिलती है, बिकॉज सभी लैपटॉप्स आपको डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड के साथ देखने को मिलेंगे। तो आपको गेमिंग, वीडियो एडिटिंग, कोई भी हैवी टास्क इजीली हो जाता है इनमें। और जो नॉर्मल छुटपुट टास्क है ना, like coding, programming, trading, office work के काम तो आराम से हो जाते हैं। अब यार AMD प्लेटफॉर्म पे आपको Ryzen 5 5600H मिल जाता है इन लैपटॉप्स में। इंटेल प्लेटफॉर्म पे i5 12 generation, 11 generation and कई लैपटॉप्स तो अभी भी 10th जनरेशन पे चल रहे हैं। बाकी तो देखो, अगर आप 50,000 रुपीज पे कर रहे हो ना, तो इसमें आपको केवल एट जीबी रैम वाले ही लैपटॉप्स मिलेंगे। बाकी एसएसडी मैंडेटरी है, आपको केवल एसएसडी वाले लैपटॉप्स लेने हैं। वेल अगर आप द Tech Freak पे नए हो then hit the subscribe button, बगल वाले बेल आइकन को दबा दो। बाकी गाइस चलिए let's get started. Guys list बताने से पहले अगर आप लोग थोड़ा सा भी चेस में इंटरेस्ट रखते हो तो आपको एक काफी कमाल के यूट्यूब चैनल के बारे में बताता हूँ जिसका नाम है चेसिनेटर। आप इसको यूट्यूब पर जाके सर्च कर सकते हो या फिर मैंने डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक दे दिया है, वहां से जाके चेकआउट कर लेना। अगर आप लोग नेक्स्ट लेवल चेस कंटेंट देखना चाहते हो, चेस के गेम प्लेस देखना चाहते हो, चेस सीखना चाहते हो, देन प्लीज यार भाई के चैनल को चेकआउट करना। Well guys, here comes the list of top 5 best gaming laptops under 50,000 rupees budget. Guys list में नंबर 5 पे आता है Asus का TUF Gaming F15। देखो यार ये जो लैपटॉप है ना, मैं आपको लेने को कहूंगा भी और नहीं भी, दोनों के मेरे पास रीजंस है। देखो सबसे पहली चीज, Asus का ये जो लैपटॉप है ना, अपने साथ काफी ज्यादा किलर लुक लेके आता है जो बाकी लैपटॉप्स में आपको नहीं मिलता। लाइक पहला इसका 4 जोन सिंगल आरजीबी कीबोर्ड, जिसको आप किसी भी एक बैकलाइट में एंड तरह तरह के डिफरेंट मोड्स में यूज कर सकते हो। Asus के इस वेरिएंट में आपको इंटेल का i5 10 जेन प्रोसेसर मिलता है जो कि लिटरली काफी पुराना है। स्पेसिफिक मॉडल आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। इस वाले लैपटॉप में आपको 15.6 इंचेस की वैसे तो फुल एचडी स्क्रीन मिल जाती है जो कि एक आईपीएस लेवल डिस्प्ले, रिफ्रेश रेट आपको 144 हर्ट्ज की मिलती है यहाँ पर एंड ब्राइटनेस 250 निट्स की मिलती है। एट जीबी ऑफ रैम है, पाँच सौ बारह जीबी की एसएसडी मिल जाएगी, Windows 11 home and Microsoft Office वगैरह सब मिलता है। ग्राफिक्स के मामले में आपको GTX 1650 मिल जाता है चार जीबी वी रैम के साथ। अब देखो दिक्कत क्या है, यहाँ पर जो आपको प्रोसेसर मिल रहा है वो i5 10200H है जो कि चार कोर्स एंड एट थ्रेड्स के साथ आता है। ये जो प्रोसेसर है ना आउटडेटेड है, लाइक डेढ़ से दो साल पहले ये लैपटॉप अगर आप खरीदते तो मैं आपको खरीदने को कह देता, बट इस बजट में ना इससे काफी ज्यादा अच्छे प्रोसेसर वाले लैपटॉप्स आ जाते हैं लाइक i5 12 जनरेशन या फिर Ryzen 5600H जो कि इस प्रोसेसर से 5 से 10% अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देता है। बट अगर वो परफॉर्मेंस आपके लिए स्लाइटली मैटर नहीं करती, लाइक आप नॉर्मल वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो लैपटॉप में एंड इतना ज्यादा हैवी यूज नहीं है आपको लैपटॉप का, लुक से आपको ज्यादा मतलब है, तो लुक वाइज ये लैपटॉप लिटरली काफी अच्छा निकल के आता है। पोर्ट्स के मामले में आपको दो USB 3.2 जेन पोर्ट मिल जाते हैं, एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है जो कि जी सिंक एंड डिस्प्ले पोर्ट दोनों के काम आ जाता है, एक HDMI पोर्ट मिल जाएगा, एक एथरनेट, एक ऑडियो जैक मिलता है और एक USB 2.0 मिलता है फॉर माउस एंड ऑल। बाकी यहाँ पर ना आपको एक्सपेंडेबल ऑप्शंस मिल जाते हैं, लाइक आप दो एसएसडी लगा सकते हो, एक एडिशनल एचडीडी स्लॉट मिलता है, रैम भी अपग्रेडेबल है, बट दिक्कत सिर्फ एक है इसके अंदर, विच इज द प्रोसेसर, जो कि आपको थोड़ा सा पुराना मिल रहा है। बाकी ये लैपटॉप फॉर दोस्त जिनको लुक्स काफी तगड़े चाहिए उनके लिए बढ़िया है। प्राइस की बात करूं, एग्जैक्ट फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में मिल जाएगा Flipkart के ऊपर एंड फिफ्टी टू थाउजेंड में मिलता है आपको अमेजोन के ऊपर। वेल सभी लैपटॉप्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, बट मेक श्योर दोनों पर चेक कर लेना, Flipkart एंड अमेजोन दोनों पर अलग अलग प्राइसेस हैं। Now guys, here comes the fourth one which is HP Victus Gaming. Guys, HP का ये जो लैपटॉप है ना पचास हजार से थोड़ा सा महंगा आता है, बट अपने साथ कुछ वैल्यूज भी ऐड कर देता है। लाइक देखो यहाँ पर आपको 16.1 इंच का फुल एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि आईपीएस है, माइक्रो एज डिस्प्ले, बट जो रिफ्रेश रेट है ना वो आप लैपटॉप लेने से पहले डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना। इसके दो वेरिएंट्स आते हैं, एक वन फोर्टी फोर हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला है एक सिक्सटी हर्ट्ज वाला। जो अभी मैं बता रहा हूँ ये सिक्सटी हर्ट्ज वाला है। प्रोसेसर की बात करूँ, Ryzen five fifty six hundred H आपको प्रोसेसर मिल जाता है। अब ये जो प्रोसेसर है ना six cores and twelve threads वाला प्रोसेसर है, जो कि three point three gigahertz base and four point two gigahertz max clock speed पे आ जाता है। बाकी एट जीबी ऑफ रैम मिल जाती है, पांच सौ बारह जीबी की एसएसडी मिल जाती है। जो रैम है वो अपग्रेडेबल है एंड आपको चार जीबी का Radeon R X fifty five hundred M graphic card भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा आपको पोर्ट्स भर भर के मिल जाते हैं, लाइक दो यूएसबी टाइप ए पोर्ट मिलते हैं थ्री पॉइंट टू जन वाले, एक यूएसबी टाइप ए पोर्ट मिलता है टू पॉइंट जीरो स्पीड के साथ में, बाकी टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, मीडिया कार्ड रीडर मिलता है, headphone mic jack, ethernet port and HDMI port देखने को मिल जाता है। अब देखो यार ये जो लैपटॉप है ना लिटरली आपको सिक्सटीन इंच का डिस्प्ले तो दे देता है एंड इसका जो कीबोर्ड है वो भी बैकलिट कीबोर्ड है, जो कि फुल साइज कीबोर्ड है। बी एंड ओ ऑडियो मिल जाती है आपको, और ऑडियो के मामले में ना आप किसी भी लैपटॉप से कोई भी ज्यादा एक्सपेक्टेशन मत करना, लैपटॉप्स के स्पीकर इतने ज्यादा अच्छे नहीं होते। बट मजे की बात यह है एचपी के इस लैपटॉप का जो टच पैड है वो थोड़ा सा बड़ा आता है। अब देखो यार अगर आपको गेमिंग करनी है ना तो डेफिनेटली आपके लैपटॉप का कीबोर्ड या माउस कुछ काम नहीं आने वाला, आप अलग से कीबोर्ड एंड माउस कनेक्ट करोगे ही करोगे लैपटॉप में। बट अगर आपको वीडियो एडिटिंग वगैरह करनी है तो उसमें आपको हेल्प मिल जाएगी इस चीज से। बट यहाँ पर इस लैपटॉप में एक कॉन है एक प्रो है। प्रो है इसका थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले जो कि 16.1 इंचेस का है एंड कॉन है 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले, लाइक 60 हर्ट्ज काफी ज्यादा आउटडेटेड है आज की डेट में। बाकी एडिटिंग में आपको इससे कोई इशू नहीं है। बाकी other thing is graphic card जो कि आर एक्स फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम मिलता है। अब यार जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी से ये जो ग्राफिक कार्ड है ना लगभग लगभग सिमिलर परफॉर्मेंस दे देगा आपको। बाकी बड़ा डिस्प्ले चाहते हो तो इस लैपटॉप को चेकआउट कर सकते हो। प्राइस की बात करूं फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज का मिलता है on Amazon after discount and all fifty thousand rupees में आराम से परचेज कर सकते हो। Now guys, here comes the third one which is Lenovo Ideapad Gaming 3. Guys, Lenovo का ये जो लैपटॉप है ना लिटरली काफी ज्यादा स्मूथ एंड अच्छे बिल्ड में आता है। आपको यहाँ पर 15.6 इंचेस का एक फुल एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है जो कि 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। आईपीएस डिस्प्ले एंड 250 निट्स की ब्राइटनेस लेके आता है अपने साथ। आपको यहाँ पर एएमडी का Ryzen 5 5600H प्रोसेसर मिलता है। एग्जैक्ट वही प्रोसेसर है जो कि एचपी विक्टस में मिल जाता है। एट जीबी ऑफ रैम है जो कि अपग्रेडेबल है अप टू सिक्सटीन जीबी तक। पांच सौ बारह जीबी की एसएसडी मिल जाएगी। ग्राफिक कार्ड की बात करूं जीटीएक्स 1650 चार जीबी वीरैम के साथ मिल जाता है। अब यहाँ पर ना इस वाले लैपटॉप में आपको थर्मल्स काफी ज्यादा अच्छे मिलने वाले हैं बाकी लैपटॉप्स के मुकाबले। लाइक देखो एक वो लैपटॉप है जो आपको परफॉर्मेंस अच्छी दे दे बट गर्म हो जाए, एंड वहीं एक लैपटॉप है जो कि आपको परफॉर्मेंस तो अच्छी देता ही है बट साथ की साथ थर्मल्स भी काफी अच्छे से काम करते हैं। Lenovo एंड Asus दोनों ही थर्मल्स के मामले में हमेशा आगे रहते हैं। बाकी इस लैपटॉप में आपको बैकलिट कीबोर्ड मिल जाएगा व्हाइट कलर की एलईडी के साथ, एक बड़ा ट्रैक पैड मिलता है, एंटी घोस्टिंग कीज है यहाँ पर सारे। यहाँ पर आपको रैपिड चार्ज फीचर मिलता है, लाइक 50% तक की बैटरी केवल 30 मिनट में चार्ज हो जाती है। यहाँ पोर्ट्स के मामले में दो यूएसबी टाइप ए पोर्ट मिलता है 3.2 जन वाले, एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, एक 3.5 एमएम जैक एंड एक एचडीएमआई पोर्ट मिलता है, साथ के साथ एक अथरनेट पोर्ट आता है। अगर आप लैपटॉप से best build and best performance चाहते हो तो इस वाले लैपटॉप को डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। बट अगर आपको लुक्स मिनिमलिस्टिक नहीं चाहिए, थोड़ा धूम धड़ाका चाहिए लैपटॉप में आरजीबी वगैरह, तो आप Asus का देख सकते हो या आने वाले लैपटॉप को चेकआउट करो। बट हाँ, एक मिनिमलिस्टिक प्रीमियम बिल्ड और अच्छी परफॉर्मेंस इस लैपटॉप में आपको मिल जाती है। प्राइस की बात करूं, Lenovo का ये लैपटॉप आपको 52,000 रुपीज के आसपास मिल जाता है अमेजॉन पे एंड एग्जैक्ट 50,000 रुपीज में मिल जाता है ऑन Flipkart. तो यार अगर आप ऑफर्स लगा सकते हो, अमेजॉन से खरीद सकते हो, अमेजॉन से खरीद लो, नहीं तो आप Flipkart पे चले जाओ, दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए मैंने। Now guys here comes the second one which is MSI Bravo 15। Guys MSI का ये जो लैपटॉप है ना, अपने साथ कुछ ज्यादा अलग नहीं लेके आता, बट हाँ Lenovo के टक्कर में थोड़ा सा आगे निकल जाता है इन डिस्प्ले। आपको डिस्प्ले वही 15.6 इंचेस का फुल एचडी मिलता है, बट 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिल जाती है वहां पर। Ryzen 5 5600H same processor मिलता है जो कि बाकी लैपटॉप्स में। एट जीबी ऑफ रैम, पाँच सौ बारह जीबी की एसएसडी, जो रैम है वो अपग्रेडेबल है। ग्राफिक कार्ड आपको AMD का RX 5500M मिलता है जो कि सेम चार जीबी वी रैम के साथ आता है। MSI के इस लैपटॉप में आपको एक टाइप सी पोर्ट, दो यूएसबी टाइप ए 3.2 जन पोर्ट, एक यूएसबी टाइप ए 2.0 पोर्ट, एक HDMI port, Ethernet port and headphone jack देखने को मिल जाएगा। ये लैपटॉप भी आपको मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड बिल्ड लेके आता है, साथ के साथ इसके थर्मल्स भी काफी अच्छे हैं। बट यहाँ पर एक चीज है जो किसी को पसंद हो सकती है किसी को नहीं, विच इज द कीबोर्ड. इसका जो कीबोर्ड है ना, वैसे तो स्टील सीरीज वाला कीबोर्ड है जो कि आपको काफी स्मूथनेस प्रोवाइड करता है, बट अपने साथ रेड कलर की बैकलिट लेके आता है। अब यार किसी को रेड कलर की बैकलिट पसंद नहीं होती, सो अगर वो आपके लिए कौन है तो आप Lenovo वाले के साथ जा सकते हो बेशक। बट अगर आपको पसंद है रेड कलर की एलईडी बट ऐसा नहीं है, तो डेफिनेटली आप MSI का Bravo ये वाला चेकआउट कर सकते हो। लैपटॉप का ओवरऑल बिल्ड Lenovo की ही तरह काफी मिनिमलिस्टिक एंड प्रीमियम निकल के आता है। प्राइस की बात करूं, 50,000 रुपीज में मिल जाता है ऑन Flipkart एंड लगभग इसी प्राइस में आपको ऑन अमेजॉन मिलता है। Now guys here comes the last and the best one which is Acer Aspire 7। अब गाइस Acer का ये जो लैपटॉप है ना, इसको मैं best gaming laptop भी कह सकता हूँ एंड एक बेस्ट एडिटिंग मशीन भी कह सकता हूँ। यार अगर आपका बजट 50,000 से लेके 60,000 रुपए तक का है, लाइक आप 50 नहीं 54,000 रुपीज तक पे कर सकते हो, देन Acer के इस लैपटॉप को बिल्कुल मत छोड़ना। ये आपको सेम 15.6 इंचेस का डिस्प्ले प्रोवाइड कर देता है जो कि फुल एचडी आता है, आईपीएस आता है, बट आपको रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज की ही मिलती है यहाँ पर। सो दैट मैंने कहा editing machine not a gaming laptop. But हाँ, अगर आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट में कंफर्टेबल हो आप, या आप एक्सटर्नल मॉनिटर कनेक्ट करोगे लैपटॉप से, देन डेफिनेटली आप इस वाले को चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर आपको एट जीबी ऑफ रैम मिलती है which is upgradable up to thirty two GB, पाँच सौ बारह जीबी की एसएसडी मिलती है, चार जीबी का Nvidia GTX 1650 graphic card मिलता है। अब आप लोग डाउट में हो गए यार प्रोसेसर तो बताया ही नहीं। वेल जो प्रोसेसर है ना वो i5 twelve generation वाला प्रोसेसर मिल जाता है जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है। यार in comparison to all laptops ये जो लैपटॉप है ना आपको सबसे बेहतर परफॉर्मेंस निकाल के देता है। अगर आप प्रोडक्टिविटी, वीडियो एडिटिंग वगैरह जैसे टास्क करना चाहते हो, ऑल दो गेमिंग भी करना चाहते हो, सारे काम ये लैपटॉप बाकी लैपटॉप के मुकाबले थोड़े से अच्छे करा देता है। आपको एक फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा, बट ये जो लैपटॉप है ना थोड़े सिंपल लुक में आता है, तो gaming laptop नहीं लगता देखने से। बट हाँ, अगर आपको लुक से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, परफॉर्मेंस आपको दी बेस्ट चाहिए, देन मेक श्योर इस वाले लैपटॉप को जरूर चेकआउट करना। पोर्ट्स की बात करूं, तीन यूएसबी 3.2 जेन पोर्ट मिल जाते हैं, एक टाइप सी पोर्ट मिलता है, एक एथरनेट पोर्ट, एक एचडीएमआई पोर्ट एंड एक आपको हेडफोन जैक मिल जाता है। Well guys i5 12 generation 1240p वाले प्रोसेसर के साथ ये जो लैपटॉप है ना एक एडिटिंग मशीन है, बिकॉज यहाँ पर ना वाइल एडिटिंग आपको बिल्कुल भी इशू नहीं आने वाला। इवन अगर आप लोग गेमिंग या एडिटिंग नहीं, एक फास्ट लैपटॉप चाहते हो 50,000 टू 60,000 रुपीज के बजट में, देन मेक श्योर इस वाले को जरूर चेकआउट करना। वेल वैसे तो पांचों ही लैपटॉप्स अपने आप में बेस्ट है, बट एज रैंकिंग वाइज मैंने पांचों को रैंक कर दिया। अब इनमें से भी आप कंफ्यूज हो ना लेनोवो एमएसआई में, तो अगर आपको थोड़ी बहुत रिफ्रेश रेट का अंतर नहीं लगता तो आप लेनोवो भी ले सकते हो या एमएसआई भी ले सकते हो। बट अगर आपको बड़ा डिस्प्ले चाहिए तो वो आपको एचपी में ही मिलेगा। Asus TUF काफी ज्यादा आउटडेटेड है, लेकिन हाँ जिनको 10% कम पावरफुल लैपटॉप चलेगा वो Asus TUF भी ले सकते हैं इन कंपेरिजन टू MSI या लेनोवो। बाकी जिनको प्रोडक्टिविटी सबसे ज्यादा अच्छी चाहिए लैपटॉप में वो Acer Aspire 7 जरूर चेकआउट करना। बाकी गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, नीचे कमेंट्स में बताओ इसमें से कौन सा लैपटॉप आप परचेज कर चुके हो या करने वाले हो। काफी सारी वीडियोस आने वाली है ऑन लैपटॉप्स, तो स्टे ट्यून विद मी। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।